आ, दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube channel English Babu पर और आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक नई स्टोरी लेकर। और दोस्तों आज की जो स्टोरी है बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है, आपको सुनकर बहुत मज़ा आएगा। और मैं इसे करने वाला हूँ हिंदी में ट्रांसलेट। Translation के अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको कई सारे नए इंग्लिश के वर्ड मीनिंग सीखने को मिलेंगे। उसका मतलब पता चलेगा कि वो एडजेक्टिव है, नाउन है, वर्ब है, प्लस उनकी जो करेक्ट प्रोनाउंसिएशन होती है मैं आपको उसके बारे में बताऊंगा। और दोस्तों जो इसका Grammar पार्ट है वो मैं आपको बिल्कुल डिटेल में बिल्कुल बेसिक तरीके से बताऊंगा ताकि आप इसे बिल्कुल अच्छे से समझ सकें। तो दोस्तों चलिए आज के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम आज की कहानी का हम टाइटल देखते हैं। कहानी का जो टाइटल है, शीर्षक है, वो है the well and the water. क्या मतलब हुआ? वेल का मतलब होता है कुआं, तो इसका क्या मतलब हुआ? वेल एंड द वाटर मतलब कि कुआं और पानी। तो दोस्तों ये इस कहानी का टाइटल है, शीर्षक है। अब मैं इसे पढ़ना शुरू करता हूं। आपसे रिक्वेस्ट है आप इसे पूरे ध्यान से सुनें और यदि पॉसिबल हो तो साथ के साथ आप वर्ड मीनिंग को आ, नोट भी करें, क्योंकि बाद में आप इन्हें अच्छे से याद कर सकते हैं। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। It was the hottest summer in Fatehpur Sikri. क्या मतलब हुआ? देखिए ये जो वर्ड है हॉटेस्ट, ये एक एडजेक्टिव है और ये हॉट की थर्ड डिग्री, सुपरलेटिव की थर्ड डिग्री, हॉटेस्ट मतलब सबसे गर्म। तो क्या मतलब हुआ इस लाइन का? It was the hottest summer in Fatehpur Sikri, मतलब कि कि ये फतेहपुर सीकरी में सबसे गर्म गर्मी थी। There was a scarcity of water everywhere. देखिए दोस्तों ये जो वर्ड है स्कैरसिटी, ये एक नाउन है, आप इसे नोट कर सकते हैं, जिसका मतलब होता है अभाव या फिर किसी चीज़ की कमी होना। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? There was a scarcity of water everywhere, मतलब कि वहां पर हर जगह पानी की कमी थी, पानी का अभाव था। स्कैरसिटी मतलब आ, कमी होना। तो किसका क्या मतलब हुआ कि वहां पर हर जगह पानी की कमी थी। People began to collect water from various water reservoirs. क्या मतलब हुआ? देखिए दोस्तों कलेक्ट का मतलब होता है इकट्ठा करना, और ये जो वर्ड है बिगन, ये बिगिन की सेकंड फॉर्म है। और मैं आपको बताना चाहूँगा जो स्टोरीज होती हैं वो पास्ट इनडेफिनेट में ही सुनाई जाती हैं, और पास्ट इनडेफिनेट में यदि वाक्य अफर्मेटिव होता है तो वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर आप आ, कई सारे सेकंड फॉर्म देखेंगे क्योंकि जो स्टोरी है वो पास्ट इनडेफिनेट के अंदर है। तो क्या मतलब हुआ? People people began to collect मतलब लोगों ने इकट्ठा करना शुरू कर दिया वाटर, पानी को, from from various water reservoirs, अलग अलग जलाशय, पानी के जलाशयों से। रिजर्वोयर का मतलब है जलाशयों से। तो इसका मतलब क्या हुआ इस पूरी लाइन का?
लोगों ने अलग अलग वाटर मतलब अलग अलग पानी के जलाशयों से पानी को इकट्ठा करना शुरू कर दिया। A farmer was in great distress. क्या मतलब हुआ? देखिए दोस्तों, ग्रेट का मतलब होता है महान, लेकिन यहाँ पर इसका मतलब, यहाँ महान नहीं, इसका मतलब है बहुत। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ कि a farmer was in great distress, और जो डिस्ट्रेस है ये नाउन है जिसका मतलब होता है संकट। तो इस लाइन का क्या मतलब, और फार्मर का मतलब होता है किसान, ये एक नाउन है। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? A farmer was in great distress मतलब कि ये किसान बहुत आ, संकट में था। He wanted a steady steady supply of water to keep his crops alive. क्या मतलब हुआ uh, दोस्तों? ये जो वर्ड है स्टेडी, इसका मतलब होता है नियमित, और सप्लाई का मतलब होता है आपूर्ति। तो क्या, और दोस्तों ये जो वर्ड है वांटेड, ये वांट की सेकंड फॉर्म है जिसका मतलब होता है चाहना। तो क्या मतलब हुआ? He wanted a steady supply of water. वह चाहता था, क्या चाहता था? वो पानी की नियमित सप्लाई चाहता था to keep his crops alive. Alive adjective है जिसका मतलब होता है जिंदा, जीवित, और क्रॉप्स मतलब अनाज। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? He wanted a steady supply of water. वो पानी की नियमित आपूर्ति चाहता था। सप्लाई को आपूर, हिंदी में आपूर्ति कहते हैं, पानी की एक नियमित आपूर्ति चाहता था। To keep his crops alive, अपने अपने फसलों को जिंदा रखने के लिए। चलिए आगे देखिए, he decided to buy a well. दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा। देखिए आपको ये एक बहुत अच्छी सीखने की चीज़ है। जब आप कोई ऐसा वाक्य बनाना चाहते हैं कि जिसके अंदर दो वर्बों का प्रयोग किया जाता है, तो ये दो वर्ब वाला सेंटेंस है। जैसे डिसाइड ये वर्ब की सेकंड फॉर्म है, क्योंकि ये पास्ट इंडेफिनिट का वाक्य है तो ये यहाँ पर सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया गया है। डिसाइड करने का मतलब होता है निर्णय लेना या फैसला करना। तो दोस्तों यदि आप कभी भी कोई ऐसा वाक्य बनाना चाहते हैं कि आप दो वर्बों का प्रयोग करना चाहते हैं, तो आपको हमेशा ही जब दूसरी वर्ब लगाएंगे तो उससे पहले टू लगाना है, और टू के बाद आपको ये चीज़ याद रखनी है कि हमेशा ही टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का ही प्रयोग किया जाता है। तो क्या मतलब हुआ? He decided to buy a well. उसने फैसला किया एक कुआं खरीदने का। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? उसने एक कुआं खरीदने का निर्णय किया, या कह सकते हैं उसने कुआं खरीदने का फैसला किया। चलिए आगे देखिए, there lived a very rich man near his house. क्या मतलब हुआ? There lived a very rich man near his house. उसके घर के पास एक बहुत ही अमीर आदमी रहा कर रहता था। ये लिव की सेकंड फॉर्म है लिव्ड, तो और रिच मैन मतलब अमीर आदमी। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि उसके घर के पास, नियर his house मतलब उसके घर के पास एक बहुत अमीर आदमी रहता था। The rich man had three wells in his possession. क्या मतलब हुआ? देखिए दोस्तों, जब भी आप कोई भी ऐसा वाक्य बनाना चाहते हैं जहां पर आप ये शो करना चाहते हैं कि पास्ट में किसी व्यक्ति के पास कुछ था, तो वहाँ पर आपको हेड का प्रयोग करना होता है। आप इस चीज़ को नोट कर लीजिए जब भी आप कोई ऐसा वाक्य बनाना चाहें। मान लीजिए मैं एक आपके वाक्य बना देता हूँ कि आप, आप बोलना चाहते हैं मेरे पास एक कार थी, तो आप क्या बोलेंगे, I had a car. Raju के पास मोबाइल था, राजू हैड ए मोबाइल। तो इस तरह के वाक्य बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। आपको सिर्फ क्या करना है, सब्जेक्ट के बाद आपको हेड का प्रयोग करना है और हेड के बाद जो भी नाउन है मतलब कि वस्तु वो लिख देनी है, तो आप इजीली बना सकते हैं। तो बस आप याद रखिए जब भी पास्ट में आप ये दिखाना चाहते हैं कि किसी व्यक्ति के पास कुछ था तो आपको हेड लगाना है। तो क्या मतलब हुआ, द रिच मैन हैड, मतलब अमीर आदमी के पास थे, थ्री वेल्स, तीन कुएँ, इन हिज पोजीशन, उसके अधिकार में या उसके कब्जे में। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि the rich man had three wells in his possession, मतलब कि अमीर आदमी के पास तीन कुएँ थे उसकी पोजीशन में, मतलब उसके अधिकार में। ही रेडिली अग्रीड, देखिए रेडिली एडवर्ब है जिसका मतलब होता है तुरंत। आप इस वर्ड को नोट कर लीजिए, रेडिली मतलब तुरंत एडवर्ब है, अग्रीड मतलब तैयार हो जाना। ही रेडिली अग्रीड, वो तुरंत तैयार हो गया टू सेल, बेचने के लिए, वन ऑफ हिज वेल्स, अपने एक कुएँ को, टू द फार्मर, किसान को। तो क्या मतलब हुआ कि वो तुरंत तैयार हो गया अपने एक कुएँ को किसान को बेचने के लिए, at a very high price, मतलब बहुत ज़्यादा कीमत में, मतलब बहुत ऊंची कीमत में, हाई प्राइस मतलब ऊंची कीमत में। आगे देखिए, the farmer gave away his hard earned money. दोस्तों ये जो वर्ड है गेव, ये गिव की सेकंड फॉर्म है जिसका मतलब होता है देना, और ये जैसा आप जानते ही ये पास्ट इंडेफिनिट की कहानी है, तो ये पास्ट इंडेफिनिट में स्टोरी तो सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया जाएगा। The farmer gave away his hard earned money. Hard earned money का मतलब होता है मेहनत से कमाया हुआ पैसा। तो क्या मतलब हुआ, the farmer gave away his hard earned money, किसान ने अपने मेहनत से कमाए हुए पैसे दे दिए। किसे दे दिए, क्यों दे दिए, टू बाय द वेल, कुआँ खरीदने के लिए। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि फार्मर ने अपने मेहनत से कमाए हुए पैसों को दे दिया कुएँ को खरीदने के लिए। ही थॉट, दोस्तों ये थिंक की सेकंड फॉर्म है, ही थॉट, उसने सोचा, I don't have to worry about, क्या मतलब हुआ, मुझे चिंतित होना, मुझे चिंतित नहीं होना है। I don't have to worry about मतलब मुझे चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है। अबाउट वाटर, पानी को लेकर, एटलीस्ट कम से कम, फॉर अ फ्यू मंथ्स, कुछ महीनों के लिए। तो इस लाइन, पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि उसने क्या सोचा कि I don't have to worry about water at least for a few months, मतलब कुछ महीनों के लिए मुझे पानी के लिए परेशान होने की, की ज़रूरत नहीं है। चलिए दोस्तों आगे देखिए, इस आगे इस स्टोरी में क्या होता है। He went home happily, happily adverb है जिसका मतलब था खुशी से, और ये गो की सेकंड फॉर्म में वेंट, क्या मतलब हुआ, ही वेंट होम हैप्पीली, वो खुशी से घर चला गया। द नेक्स्ट डे, अगले दिन, when he was going to draw water, क्या मतलब हुआ, व्हेन नेक्स्ट डे अगले दिन, when he was going to draw, draw का मतलब होता है निकालना, जब वो जा रहा था, व्हेन ही वाज गोइंग, जब वो जा रहा था, टू ड्रॉ वाटर, पानी निकालने, फ्रॉम द फ्रॉम द वेल मतलब कुएं से, मतलब जब वो अगले दिन कुएं से पानी निकालने जा रहा था, द रिच मैन केम। दोस्तों ये कम की सेकंड फॉर्म में केम मतलब आना, आया, तो क्या मतलब हुआ? द रिच मैन केम, अमीर आदमी आया, एंड प्रिवेंटेड हिम। दोस्तों आप इस वर्ड को नोट कर लीजिए, प्रिवेंट का मतलब होता है किसी को, किसी रोकना, रोकथाम करना। तो क्या मतलब हुआ? वो अमीर आदमी आया एंड प्रिवेंटेड हिम, और उसने उसे रोका। किसे रोका? हिम मतलब यहाँ किसान के लिए यूज हो रहा है, प्रिवेंटेड हिम उसे रोका, फ्रॉम डूइंग सो, ऐसा करने से। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि वो अमीर आदमी आया और उसने उसे रोका ऐसा करने से, मतलब कैसा करने से? पानी निकालने से। आगे देखिए, द रिच मैन सेड, अमीर आदमी ने कहा, you can not use the water, आप पानी इस्तेमाल नहीं कर सकते, ऑफ द वेल, कुएं का। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? You can not use the water of the well, आप कुएं के पानी का इस्तेमाल नहीं कर सकते। एज पर द टर्म्स, क्या मतलब हुआ? टर्म्स का मतलब शर्तें। तो उसने क्या बोला? एज पर द टर्म्स मतलब कि शर्तों के अनुसार, I have only sold you the well. अब दोस्तों आप देख सकते हैं ये हैव का, हैव का प्रयोग किया गया है और हैव के बाद यदि थर्ड फॉर्म आती है तो वो प्रेजेंट परफेक्ट का सेंटेंस होता है। और दोस्तों आज का जो मैंने आज दिन में जो वीडियो डाला है दो बजे, वो मैंने प्रेजेंट परफेक्ट समझाया है। तो यदि आप चाहें प्रेजेंट परफेक्ट को समझना तो आप उस वाले वीडियो को देख सकते हैं जहां पर मैंने बहुत ही डिटेल में हैज हैव और थर्ड फॉर्म का प्रयोग बताया है, तो आप वहां उस वीडियो को देख सकते हैं। चलिए हम वापस अपने स्टोरी पर आते हैं। क्या मतलब हुआ? एज पर द टर्म्स मतलब कि शर्तों के अनुसार, I have only sold you the well. दोस्तों ये जो आप इस वर्ड को नोट कर सकते हैं, ये सेल की थर्ड फॉर्म है सोल्ड, जिसका मतलब होता है बेचना। I have only sold you the well, मैंने आपको सिर्फ कुआं बेचा है, ऐसा उसने बोला। The water is still mine. दोस्तों स्टिल का मतलब, स्टिल के दो मतलब होते हैं, आप इसे भी नोट कर लीजिए। स्टिल का मतलब होता है अभी भी या फिर फिर भी, तो यहां पर इसका मतलब है अभी भी। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? The water is still mine मतलब कि पानी अभी भी मेरा है। चलिए ऐसा उसने बोला कि पानी अभी भी मेरा है। You did not buy the water. दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं पास्ट इंडेफिनिट का वाक्य है और आप इस चीज को नोट कर लीजिए, पास्ट इंडेफिनिट में जब भी आप नेगेटिव का वाक्य बनाते हैं तो did not के बाद हमेशा ही वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। नेगेटिव में कभी भी आपको सेकंड फॉर्म का प्रयोग नहीं करना होता है, सेकंड फॉर्म का प्रयोग सिर्फ अफर्मेटिव वाक्यों में किया जाता है, उसके अलावा सिर्फ फर्स्ट फॉर्म ही आती है, बाकी दूसरे जो भी सेंटेंस रह जाते हैं। तो क्या मतलब हुआ? You did not buy the water, आपने पानी नहीं खरीदा। The farmer had already used up his hard earned money to buy the well, so he was feeling devastated and cheated. दोस्तों काफी बड़ा सेंटेंस है, मैं इसको छोटा छोटा करके ट्रांसलेट करता हूं, आप इसको ध्यान से सुन लीजिए। तो क्या मतलब हुआ? The farmer had already, already मतलब पहले से ही, the farmer had already used up his hard earned money.
मतलब कि फार्मर ने पहले ही अपने जो मेहनत से कमाए हुए पैसे खर्च कर दिए थे, यूज़ कर लिए थे, इस्तेमाल कर लिए थे टू बाय द वेल, कुएं को खरीदने के लिए। सो, इसलिए ही वॉज फीलिंग, वो महसूस कर रहा था डिवास्टेटेड। दोस्तों ये आप इस वर्ड को नोट कर लीजिए, डिवास्टेटेड बहुत ही अच्छा वर्ड है और ये एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है तबाह हो जाना। तो क्या मतलब हुआ, so he was feeling devastated, वो खुद को तबाह महसूस कर रहा था, एंड चीटेड, और ठगा हुआ। तो वो क्या महसूस कर रहा था, वो खुद को तबाह और ठगा हुआ महसूस कर रहा था। आगे देखिए, ही वॉज फैमिलियर। फैमिलियर का मतलब होता है किसी चीज़ से परिचित होना। तो क्या मतलब हुआ यहाँ पर, और आप इस वर्ड को भी नोट कर लीजिए, एडजेक्टिव है, क्योंकि यदि आप बहुत सारे वर्ड मीनिंग नोट कर लेंगे तो आप उन्हें बाद में याद कर सकते हैं और अपनी इंग्लिश में यूज़ कर सकते हैं। ही वॉज फैमिलियर मतलब है परिचित था, विद बीरबल्स इंटेलिजेंस मतलब कि बीरबल की चतुराई से। तो क्या मतलब हुआ कि वो बीरबल की बुद्धिमानी से, इंटेलिजेंस मतलब बुद्धिमानी चतुराई की होता है। तो क्या मतलब हुआ कि वो बीरबल की बुद्धिमानी से क्या था, परिचित था। ही वेंट, वो गया, टू द कोर्ट मतलब वो वो कहाँ गया, he went to the court, वो कोर्ट गया मतलब कि अदालत गया। टू सीक जस्टिस, सीक मतलब मांगना, टू सीक जस्टिस मतलब कि न्याय मांगने। The Qazi took the case, ये सेकंड फॉर्म में टेक की काजी ने केस को लिया मतलब उस मुकदमे को लिया। To the Qazi took the case to the emperor, जो काजी था उस केस को, मुकदमे को शहंशाह के पास ले गया। हु, हु एक रिलेटिव प्रोनाउन है, क्या मतलब हुआ, हु फाइनली अपॉइंटेड, अपॉइंट करने का मतलब होता है किसी को नियुक्त कर देना। तो क्या मतलब हुआ, जिन्होंने फाइनली क्या करा, अपॉइंट कर दिया, नियुक्त कर दिया बीरबल, बीरबल को टू सॉल्व द मैटर, मतलब इस मैटर को, इस मामले को सुलझाने के लिए बीरबल को नियुक्त कर दिया। चलिए दोस्तों, अब इस स्टोरी में बीरबल जी की एंट्री हो गई है तो जाहिर सी बात है ये स्टोरी अब बहुत ही अच्छी होने वाली है। अब हम आगे देखते हैं कि बीरबल जी ने क्या करा। After learning about the whole incident, whole का मतलब होता है पूरा, और लर्न का मतलब देखिए याद करने भी होता है, लेकिन यहाँ पर इसका मतलब क्या है, लर्न का मतलब पता चलना भी होता है। After learning about the whole incident मतलब कि पूरे मामले की के बारे में पता चलने के बाद बीरबल एड्रेस्ड, एड्रेस का मतलब था संबोधित करना, बीरबल ने संबोधित किया द रिच मैन, अमीर आदमी को, एंड सैड, और कहा। अब देखिए क्या कहा, ये सुनने वाली बात है, तभी हमें स्टोरी समझ में आएगी। If the water is yours, यदि पानी आपका है, you can use, you can, you can of course use it. Of course का मतलब निश्चित रूप से। तो क्या मतलब, क्या बोला उन्होंने, if the water is yours, यदि पानी आपका है, you can of course use it, आप निश्चित रूप से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, बट लेकिन you can not draw water from the well, लेकिन आप नहीं निकाल सकते पानी you can not draw water आप पानी नहीं निकाल सकते फ्रॉम द वेल कुएँ से। That belongs to the farmer belong करने का मतलब होता है किसी से संबंधित होना या किसी से ताल्लुक रखना। तो आप उस कुएँ से पानी नहीं निकाल सकते from the well that belongs to the farmer जो कि किसान का है या जो क्या, या किसान से ताल्लुक रखता है। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? उन्होंने क्या बोला कि पानी तो आपका है इफ़ द वाटर यदि पानी आपका है तो आप निकाल सकते हो निश्चित रूप से, लेकिन आप कुएँ से नहीं निकाल सकते can not draw the water from the well जो आ, मतलब कि जो किसान का है। चलिए आगे देखिए। The rich man could not say anything could not का मतलब होता है सका सकी सके पाया पाई पाया। तो जब भी आप किसी वाक्य में सका सकी लगाना चाहते हैं तो कुड का प्रयोग कर सकते हैं। तो क्या मतलब हुआ? The rich man could not say anything जो अमीर आदमी था वो कुछ नहीं कह सका। एनीथिंग मतलब कुछ नहीं। आगे देखिए, कुछ नहीं कह सका। टू डिफेंड डिफेंड मतलब बचाव करने के लिए हिज आर्गुमेंट अप, अपने तर्क का। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? The rich man could not say anything अमीर आदमी कुछ नहीं कह सका। टू डिफेंड बचाव करने बचाव करने के लिए हिज आर्गुमेंट अपने तर्क का बचाव करने के लिए। फाइनली मतलब आखिरकार the farmer got the well farmer को मतलब किसान को कुआँ मिल गया as well as the water और पानी भी मिल गया। और दोस्तों यहाँ पर आप इस स्टोरी को देख सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक पिक्चर है, यहाँ सब ये लोग हैं। और आखिर में हमने देखा कि क्या हुआ फा, फार्मर को जो पानी था वो कुआँ भी मिला और साथ में पानी भी मिला। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि जो आज की स्टोरी आपको अच्छी लगी होगी और जैसा इस कहानी से हमें क्या नैतिक शिक्षा मिलती है या फिर हम कह सकते हैं हम कहानी से हमें क्या सीखने को मिलता है। जैसा स्टोरी में हमने देखा कि ये जो अमीर आदमी था उसने अपनी चालाकी से उस गरीब आदमी के साथ धोखा किया और क्योंकि उसने क्या कहा कि कुआँ तो मैंने बेचा है लेकिन आपको पानी इस्तेमाल करने का कोई हक नहीं क्योंकि मैंने आपको पानी नहीं दिया है। लेकिन बीरबल ने अपनी चतुराई से, अपनी बुद्धिमानी से उस गरीब किसान को इंसाफ दिलवाया। तो दोस्तों जिससे हमें क्या शिक्षा मिलती है कि यदि कोई भी व्यक्ति किसी परेशानी में है या कोई व्यक्ति ऐसा है जो बहुत ज़्यादा चालाकी कर रहा है तो हमें अगर हम बहुत ही ज़्यादा दिमाग से और बुद्धिमानी से काम लेते हैं तो उस व्यक्ति को भी हराया जा सकता है। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मैंने पूरी कोशिश की है आपको हर वर्ड की मीनिंग बताने की और मैंने आपको यहाँ पर Grammar का स्ट्रक्चर भी समझा दिया है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। और दोस्तों यदि आपको मेरा प्रयास अच्छा लगा हो, मेरी वीडियो पसंद आई हो तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक ज़रूर करें, कमेंट भी ज़रूर ही करें, जो भी आप कहना चाहते हैं ज़रूर बताएं कमेंट के माध्यम से। और यहाँ तक सुनने के लिए thank you so much. Video को लाइक ज़रूर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much, have a nice day and bye.